Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं जीनत और आप देख रहे हो zeenat'skitchen. सबसे पहले मैंने लिया है pulao gosht बनाने के लिए चिकन आधा किलो। उसके हिसाब से मैंने प्याज ले ली है, एक कश्मीरी लाल मिर्च खड़ा लिया है, दो तेज पत्ते। तो सबसे पहले हमें कढ़ाई को अच्छे से गर्म करना है। उसके बाद मैंने ऑयल ऐड किया है किया है। उसके साथ हमें इसको एक लाल मिर्च खड़ा को उसको मैंने दो टुकड़ों में कर दिया है, साथ ही साथ दो तेज पत्ते और इसमें मैं ऐड करूँगी जीरा। अगर आप जीरा नहीं ऐड करना चाहते, आप सहजीरा भी आता है, बस थोड़ा उसमें डिफरेंट होता है कि वो जीरे ही जैसे होते हैं लेकिन वो थोड़ा बारीक होता है, उसे सहजीरा बोलते हैं, आप वो ऐड कर सकते हैं। तो मैंने इसमें ऐड किया है जीरा और इसको अच्छे से ब्राउन होने देंगे। फिर जितना मैंने प्याज काटा था इसमें हम ऐड करेंगे और इसे हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे। जब तक हम इस तरफ प्याज को बिल्कुल रेड कर रहे हैं तब तक हम pulao के लिए राइस तैयार कर लेते हैं। तो pulao बनाने के लिए मैंने इसमें लिया है इस गिलास से साढ़े तीन गिलास और हमें पानी ले लें हैं सात, बट मैं लूँगी इसमें छः और थोड़ा सा, यानी कि साढ़े छः गिलास मैं पानी लूँगी। हाफ कप ग्लास जो है पानी मैं नहीं लूँगी क्योंकि बराबर हमें पानी नहीं लेना है। एक दो या दो या तीन इंच हमें कम पानी लेना है pulao में। और मैं pulao जो है कुकर में बनाने वाली हूँ, बिल्कुल खिले खिले pulao बनेंगे। आपको देखना पूरा एंड तक वीडियो मैं कैसे बनाती हूँ। तो जब इस प्याज को जब हम फ्राई करेंगे तो थोड़ा सा pulao को गार्निश करने के लिए हम इसमें से थोड़ा सा निकाल लेंगे प्याज को। इस तरीके से हमें बस थोड़ा सा निकालना है, बाकी सारा प्याज हम चिकन में ऐड करेंगे। तो बस हमने चिकन को इसमें सारे चिकन को हम ऐड कर लेंगे और इसको हाई फ्लेम पर एक मिनट के लिए चलाएंगे। हाई फ्लेम पर एक मिनट चलाने के बाद मैंने इसमें वन टीस्पून नमक ऐड कर किया है और बाकी मसाले में भी वन टीस्पून हम नमक ऐड करेंगे क्योंकि इसमें अच्छे से चिकन में एब्जॉर्ब हो जाता है नमक। और इसको हम थोड़ा सा लो फ्लेम पर फिर इसे हम चलाकर अच्छे से ढक देंगे थोड़ा सा कुक होने के लिए। फिर ये खुद ब खुद थोड़ा बहुत पानी छोड़ता है, जब तक सूख ना जाए पानी तब तक हमें इसको जो है पकाना है। तो बस इसे अच्छे से चला के मैंने लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए छोड़ दिया है अंदर से थोड़ा बहुत कुक होने के लिए। दूसरी तरफ हम जो है pulao के लिए राइस बनाएंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने कुकर में रिफाइन ऑयल ऐड किया, आप चाहे तो घी ऐड कर सकते हैं और जो भी गरम मसाले में खड़े गरम मसाले आते हैं जैसे लौंग हो गया, काली मिर्च हो गया, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, दालचीनी, तेज़पत्ता, थोड़ी खुशबू के लिए तो हम इसमें मैंने ऐड कर दिया और थोड़ा सा ब्राउन होने तक। तो मैंने लिया था राइस साढ़े तीन, पानी डालना होगा हमें सात, बट मैं साढ़े छः ग्लास पानी डालूँगी क्योंकि थोड़ा सा कम मैं राइस में पानी ऐड करूँगी क्योंकि खिले खिले उससे राइस बनते हैं और हमें एक सीटी में ही लगाना है राइस को बनाने में, या फिर आप जिसे दूसरे शब्द में बोल सकते हैं pulao.
ये बहुत जल्दी बन जाता है, तीस मिनट में आराम से आप PulaoGhost बना लीजिएगा। तो इसमें मैंने पानी डाल दिया, पानी डाल के मैं ढक दी हूँ जब तक एक उबाल ना आ जाए और उसमें भी मैंने एक चम्मच जो है नमक ऐड कर दिया। दूसरी तरफ हमारी जो चिकन है बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब मसाले में हमने इसमें डाला है अदरक, लहसुन और काली मिर्च का पेस्ट। बाकी मैं पाउडर यूज़ करूँगी इसमें। अगर आप खाना बनाते हो तो आपको क्वांटिटी पता होगी कि अदरक लहसुन कितनी इसमें डलेंगे। और थोड़ी सी काली मिर्च मैंने इसमें, मैं पहले ही पीस के रखती हूँ तो मैंने पीसा हुआ था, मैं इसमें अब ऐड करूँगी। बाकी हम पाउडर का जो है इस्तेमाल करेंगे। मैंने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डाला है जो कि तीखा नहीं होता है, सिर्फ कलर देता है। और साथ ही साथ धनिया पाउडर टू टीस्पून धनिया पाउडर, और इसमें मैं ऐड करूँगी ज़ीरा पाउडर, हल्दी पाउडर। तो, तो, तो टोटल फाइनली मैंने इसमें ऐड कर दिया और अच्छे से हम इसको चला लेंगे। जब चिकन को हम प्याज में फ्राई करते हैं तो 50% कुक हो जाता है। अब हमें इसमें जो है लो फ्लेम पर हमें इसे पकाना है ढक ढक कर। बाकी सॉफ्ट चिकन बिल्कुल बनता है, दही वही इसमें डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ती, pulao में दही नहीं डालते हैं। दूसरी तरफ हमारे पानी में उबाल आ चुके हैं तो मैं इसमें चावल ऐड कर रही हूँ। चावल को मैंने दो मिनट पहले धोकर वॉश कर कर रख लिया था। तो फाइनली अच्छे से चलाकर हमें लॉक कर देना है कुकर को और हाई फ्लेम पर एक सीटी लगानी है, सिर्फ एक सीटी। जब एक सीटी लग जाए तो हमें तुरंत गैस को ऑफ़ करके हमें सीटी निकाल देनी है। गैस जितने भी कुकर के अंदर बन रहे हमें निकाल देना। उससे क्या होगा, चावल जो है बहुत अलग अलग तरीके का, का चिपचिपापन आएगी। तो हमें सारा गैस निकाल देना है कुकर से और सारा गैस निकाल के फिर से हम सीटी लगा देंगे और छोड़ देंगे। दूसरी तरफ हम देख लेते हैं चिकन को। चिकन बिल्कुल देखिए मज़ेदार एकदम बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं मैंने लो फ्लेम पर बाद में मैंने बनाया, बाकी हाई फ्लेम पर मैंने स्टार्टिंग में ही जो है चला लिया था। और हाँ, जिसे हम पोटा बोलते हैं या फिर कलेजी बोलते हैं, तो मैं आधा फ्राई करते ही वक्त निकाल लेती हूँ, उस वक्त अच्छे से फ्राई हो जाता है और बड़ा मज़ा आता है इसे खाने में। तो ये देखिए मैं निकाल ले रही हूँ अलग से, तस्तरी में जो है इसे निकाल लूँगी। और इसे आप आधे में ही निकालना, क्योंकि अगर इसमें फिर पानी ऐड कर दोगे तो उसकी टेस्ट बहुत ख़राब आती है कलेजी की। तो हमारा चिकन अच्छे से भून चुका है, एकदम तेल भी छोड़ चुका है और मैक्सिमम चिकन पक चुके हैं, लेकिन हमें पानी ऐड करके और थोड़ा पकाना है। तो आपको कितनी तरीदार सब्ज़ी रखनी है, ग्रेवी रखनी है, पतली रखनी है तो आप पतला रख सकते हैं, गाढ़ा रखना है तो आप गाढ़ा रख सकते हैं। तो मुझे जितना रखना था मैंने रखा है और उसको डालकर फिर हम अच्छे से जो है लो फ्लेम पर छोड़ देंगे पाँच मिनट के लिए। तो मैंने उसी तरीके से जो है सारा गैस निकाल दिया था, सीटी लगा दिया था। उसके बाद देखिए कितना बढ़िया खिला खिला राइस जो है बिल्कुल बनकर तैयार है।
अब इसमें मैं थोड़ा कलर ऐड करूँगी ऊपर से, आप चाहें तो पानी में भी थोड़ा सा ऐड करके डाल सकते हैं। मैं सूखा ऊपर से छिड़क रही हूँ और जो मैंने प्याज निकाला था फ्राई करते वक्त उसको मैं गार्निश कर दूँगी ऊपर से। आप चाहें तो थोड़ा सा हरा धनिया भी ऊपर से गार्निश कर सकते हैं। तो मैं करूँगी अभी। तो मैंने ऐड कर दिया हरा धनिया और मैं इसको ढक दूँगी। अगर आप चाहें तो खुला भी रख सकते हैं। ढका मैंने इसलिए क्योंकि गरम गरम सर्व करना है जिनके लिए मैंने बनाया है। और इधर और इधर बिल्कुल चिकन तैयार है, मज़ेदार। और लास्ट में मैं उतारते समय हरा धनिया ऊपर से ऐड करूँगी और गरम मसाला का पाउडर, क्योंकि मैंने मसाले में गरम मसाला यूज़ नहीं किया था तो मेरे पास पाउडर थे तो मैं पाउडर यूज़ की। आप चाहें तो मसाले में डालकर उसे पीस सकते हैं। तो ये देखिए कितने अच्छे से बिल्कुल सॉफ्ट बन के तैयार है। मैं दूसरे पीस दिखा देती हूँ आपको। और बहुत ही टेस्टी बना था और मैं, मैंने इसे रात में बनाया था और बहुत जल्दी बना लिया था, तो इसलिए मैंने शेयर की कि आप अगर आपको भी खाने का मन हो तो आप भी बहुत जल्दी बना सकते हो इस तरीके से। तो ये देखिए मज़ेदार pulao और गोश्त बनकर तैयार है। ये देखिए बिल्कुल तीस मिनट में। सो आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। सो, कैसी लगी मेरी रेसिपी comment करके ज़रूर बताना। अगर कोई डाउट हो तो पूछ लेना। And thanks for watching my videos.